बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हम लोग आज बनाएंगे Sofiyani Biryani. वो अरबी हो या फिर हिंदी हो, इंडिया हो, तो ये दोनों साइड में सेम सेम बिरयानी, बस ग्रीन चिल्ली थोड़ा स्पाइसी डालते हैं और अरबी स्टाइल में ग्रीन चिल्ली स्पाइसी नहीं डालते हैं। तो ये हमारा इलायची पाउडर है, ये लौंग का पाउडर है, दालचीनी का पाउडर है और ये हमारा खड़ा गरम मसाला, बे लीव्स, ग्रीन कड़मम और काली मिर्च जो ब्लैक पेपर होल, और दही हम लोग का ऑनियन चॉप, क्री कुकिंग क्रीम, धनिया पाउडर, लेमन जूस, इतना आइटम हम लोग का है, जिंजर गार्लिक पेस्ट और घी। ये आइटम सब बिरयानी में जाएगा। और ये धनिया पुदीना दोनों चॉप है, धो के रखे हैं हम लोग ने। तो हम लोग ने तीन मुर्गी ले लिया है, कट कर लिया है। तो अभी हम लोग ने धो दिया, करी कट कट किया नहीं, बिरयानी का कटिंग किया है, बिरयानी कट, ओके। तो हम लोग ने घी डाल दिया। घी के बाद में हम लोग होल गरम मसाला डाल के, ऑनियन डाल के इसको अभी सौते करेंगे, यानी कि भुनेंगे। ये ऑनियन कुछ देर तक कुकिंग करने के बाद में तो हम लोग उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। तो ये हमारा बासमती राइस है जो हम लोग ने डेढ़ किलो चावल भिगाया है। तो हम लोग ने दोस्तों ऐड करें ginger garlic paste two tablespoon.
तो हम लोग ऐड करेंगे अभी चिकन बिरयानी कटिंग चिकन। एक मुर्गी का हम लोग आठ पीस किया है। अभी हम लोग इस मुर्गी को चलाएंगे। हम लोग ने एक टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर डाला इसमें। हम लोग ने half table spoon cinnamon stick powder और हाफ टेबल स्पून कड़मम पाउडर, इलायची पाउडर और हम लोग का हाफ टी स्पून लौंग का पाउडर, यानी कि ये इतने ही हम लोग को डालना है मसाला। और इसमें हम लोग ग्रीन चिल्ली आप बना रहे हैं तो दो से तीन ग्रीन चिल्ली डालना और सॉल्ट हम लोग ने एक टीस्पून डाला है। तो ग्रीन चिल्ली थोड़ा डालना तो ये स्पाइसी हो जाएगा, क्योंकि हम लोग अरब में भी बना रहे हैं तो हम लोग को थोड़ा स्पाइसी कम रखना है, फिर भी ऐड करेंगे। तो इस तरह अभी हम लोग का चिकन अच्छे से जब पानी छोड़ देगा तो हम लोग इसमें दही ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं हम लोग इसमें चार सौ ग्राम्स कुकिंग क्रीम ऐड किए। हम लोग ने पाँच सौ ग्राम योगर्ट योगर्ट यानी कि दही ऐड किए।
तो इस तरह आपको क्या मालूम आधा फिफ्टी परसेंट चिकन पका के सॉस के साथ में धनिया पुदीना हम लोग अभी इसमें डाल देंगे। ढक्कन डाल के आधा फिफ्टी परसेंट मुर्गी पका के बंद कर देना है। जब आपका पानी बॉईल हो गया है तो तुरंत चावल डाल के दम में डाल देना। हाफ जो फिफ्टी परसेंट है वो चावल के साथ में मुर्गी दम में ही पक जाएगा, तो आपका मुर्गी यानी कि टूटेगा नहीं। तो हम लोग ने बिरयानी के चावल का पानी बैठाया है और हम लोग को यहाँ पर ज़्यादा गरम मसाला नहीं यूज करना है क्योंकि उसका ज़्यादा खुशबू इन लोग को ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन हम लोग इंडिया में कोई मुश्किल नहीं है। तो इस तरह हमारा यानी कि एक काजू और किशमिश है और ये फ्राई ऑनियन है, ये साफरान है जो हम लोग अभी बिरयानी में यूज करेंगे। हम लोग ने बिरयानी में भी साफरान ऐड किया एक चुटकी यानी कि एक पिंच हम लोग अभी। और कभी भी एंडिंग टाइम में साफरान ऐड करो तो उसका खुशबू कलर सब सही रहता है, पहले करे तो खुशबू उसका ख़त्म हो जाता है। तो लेमन जूस हम लोग ने ऐड किया है वन टेबल स्पून और हमारा धनिया पुदीना। तो ये हमारा हो गया। और ये हम लोग गरम मसाला लिए हैं राइस के पानी के लिए। तो हम लोग ने सॉल्ट तीन टेबल स्पून लिया है जो हम लोग अभी डालेंगे पानी में। तो आप देख सकते हैं हमारा ऑलरेडी चावल हम लोग ने डाल दिया है इसमें। अब चावल उबलेगा तो फिर हम लोग उसमें चिकन का जो हम लोग Sofiyani Biryani का जो मसाला बनाए हैं उसमें ऐड करेंगे चावल।
तो चावल हमारा करीबन होने वाला है। हम लोग पहले जो चावल निकालेंगे वो थोड़ा हार्ड निकालेंगे, यानी कि फिफ्टी परसेंट कुकिंग चावल निकालेंगे। तो इस तरह आप क्या मालूम है नीचे पहले चावल थोड़ा डाल देंगे, उसके बाद में इसके ऊपर में चिकन डालना है हम लोग को पूरा। तो हम लोग ने चिकन वापस डाल दिया फिर हंडी में। अब इसके ऊपर में आप चाहे तो पुदीना, धनिया, ग्रीन चिल्ली ये सब डाल सकते हैं। फिर इसके बाद चावल डालना। तो हमारा चावल हम लोग स्टैंड कर दिया था। तो अब इसके ऊपर में हम लोग चावल ऐड करेंगे और इसके ऊपर में हम लोग ने घी और थोड़ा सा रोज़ वाटर, थोड़ा सा येलो कलर, जो ड्राई पाउडर येलो कलर जाफ़रान का, वो हम लोग चावल में डाले हैं। और धनिया पुदीना हम लोग डाले हैं खुशबू के लिए। अब इसको बिरयानी हमारा ओके हो गया है। बस इसमें हम लोग एल्युमिनियम फॉइल लगा के, ढक्कन लगा के दम लगा देंगे। तो हमारा बिरयानी ऑलरेडी हम लोग निकाल दिए थे, हो गया था बीस से पंद्रह मिनट में हो गया था बिरयानी, निकाल दिए थे। और इस तरह बिरयानी हमारा हो गया है। आप इस तरह गार्निश। दोस्तों चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना।